Hello rockstars, welcome to Edumitra. So today I am here with the fourth and last part of class 8 science chapter 4, which is materials, metals and non-metals. तो जैसा कि मैंने बताया था आप सबको कि हम इस चैप्टर को चार पार्ट्स में कवर करेंगे। तो finally finally guys, today I am here with the fourth and last part of the chapter, जिसमें हमारा एक टॉपिक फाइनली बच चुका है जो कि है uses of metals and non metals, वो कवर करने वाले हैं। तो अभी तक आपने अगर इसका फर्स्ट सेकंड थर्ड पार्ट नहीं देखा है और डायरेक्टली फोर्थ पार्ट पे आए हो तो पहले जाके इसका फर्स्ट सेकंड और थर्ड पार्ट चेक करो। आई एश्योर यू कि आपको इस चैप्टर यानी materials, metals and non metal का forever and ever learning concept एकदम हो जाएगा। आप, आप कभी भी इस चैप्टर को नहीं भूल पाओगे। ओके, तो watch each and every part, all the four part of the chapter. और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जाके फटाफट से बेल आइकन को दबा दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को, क्योंकि क्लास एट के सारे के सारे subject either is maths, science, history, geography, political science, सारे के सारे सब्जेक्ट का आपको lectures हमारे चैनल EDUMITRA पे मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट पार्ट के साथ, जिसमें हम पढ़ते हैं uses of metals and non metals. Okay, तो फर्स्ट लेक्चर में हमने फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल देखी थी। सेकंड लेक्चर में हमने देखा था chemical properties, reaction with oxygen and reaction with what, reaction with water. Third lecture में हमने देखा था reaction with acid, reaction with bases, और हमने पढ़ा था डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होते हैं। तो आज फाइनली हम कवर करने वाले हैं इसके लास्ट टॉपिक को, that is uses of metals and non metals. जो METALS है उसको किस काम के होते हैं, जो NON METALS है वो किस काम के में लिए जाते हैं। तो let's deal the topic 4.3 of today's session, first topic, that is uses of metals and non-metals. So let's get started. So you has you should be able to guess why metals are used in making machinery. तो मशीनरी क्या होता है? बेसिकली मशीनरी जो बहुत सारे मशीन्स होते हैं वगैरह, जैसे आपका हो गया फैंस हो गए, टीवीज हो गया, कूलर्स हो गए, फ्रिजेस, रेफ्रिजरेटर्स हो गए, या बेसिकली बल्ब्स हो गए, बहुत सारे सारे के सारे चीज़ों में METALS का यूज़ हम करते हैं। ऑटोमोबाइल्स, ऑटोमोबाइल्स में क्या क्या आते हैं आपका कार्स हो गया, एसयूवीज हो गया, ट्रक्स हो गया, बसेस हो गया, वगैरह वगैरह। एयरप्लेन्स यानी हवाई जहाज़ों को, ट्रेन्स रेलगाड़ियों को, सैटेलाइट, सैटेलाइट क्या होता है हमने बेसिकली साइंस, सोशल साइंस में ये देख लिया है। तो आपने अगर हमारे lectures देखे होंगे तो आपको पता होगा ये सैटेलाइट जो आर्टिफिशियली बनाए जाते हैं स्पेस में भेजने के लिए वो क्या होते हैं। इंडस्ट्रियल गैजेट्स जो इक्विपमेंट्स होते हैं, जो बहुत सारे टाइप्स ऑफ जो इंडस्ट्रीज के लिए बनाए जाते हैं, वो सारे चीज़ों को बनाने के लिए। कुकिंग यूटेंसिल्स, खाना बनाने के लिए जो हम बर्तने वगैरह प्रयोग करते हैं। वाटर बॉयलर जो पानी वगैरह गर्म करने के लिए जो आर्टिफिशियल आजकल केटल्स आते हैं, तो वो क्या होता है, वो सारे के सारे चीज़ वो सारे बनाने के लिए METALS का यूज़ करते हैं। तो इसके पीछे क्यों इसका यूज़ किया जाता है, ऐसा क्यों है? क्योंकि इसके पीछे है METALS के प्रॉपर्टीज़ क्या क्या, ये metals are good conductor of heat, metals are good conductor of electricity, they are malleable, they are ductile, they are sonorous, they are fusible, they are lustrous and they are hard and so on. बहुत सारे प्रॉपर्टीज। ओके, You are also familiar with the uses of non metals, और आपको इसके साथ साथ non metals के भी यूजेस तो बेसिकली पता ही है। तो ये are some interesting ones, you are sure that you will guess them right. तो यहाँ कुछ इंटरेस्टिंग यूजेस हैं नॉन मेटल के बेसिकली कि आपको पता होंगे या कुछ के बारे में आपको पता भी नहीं होंगे। तो चलिए आप देखते हैं नॉन METALS के यूजेस। फाइनली ये थोड़ा लास्ट पार्ट हमारे चैप्टर का, तो आज हम इसको फिनिश कर लेंगे एकदम से। सो, हमने क्या पढ़ा, METALS के बहुत सारे यूजेस पढ़े जो मशीन्स बनाने में यूज़ किया जाता है, ऑटोमोबाइल्स में, एयरप्लेन्स में, कार्स में, सैटेलाइट्स में वगैरह वगैरह। जो घर में हमारे इलेक्ट्रिकल वायर होता है वो भी METALS के ही होते हैं, या, या तो वो कॉपर का होता है या तो वो एल्यूमिनियम का होता है। फिर हमने क्या देखा, हमने ये भी जानते हैं कि मेटल के हम ऑर्नामेंट्स, हम गहने वगैरह, ज्वेलरीज वगैरह भी पहनते हैं, गोल्ड के, सिल्वर के या प्लैटिनम वगैरह के हम क्या पहनते हैं, वो ज्वेलरीज गहने वगैरह लेडी लोग पहनते हैं, मेन लोग भी इसका रिंग्स पहनते हैं, पेंडेंट वगैरह, चेन्स वगैरह पहनते हैं। तो मेटल के बहुत सारे यूजेस हैं। हम घर, हमारे घर में जो बर्तन होते हैं, जो बिजली के तार होते हैं, जो चम्मच जिससे हम खाना खाते हैं, या जो प्लेट हम जिसमें खाते हैं, या जो हमारे घर में जो टैप्स होते हैं, जो टीवीज होता है, जो फ्रिजेस, जो फैंस, जो रेफ्रिजरेटर्स, या बहुत सारे जो हमारा बेसिकली बेड्स होता है, वो भी बेसिकली कभी-कभी क्या होता है, ये सारे के सारे मेटल से ही बने हुए होते हैं। तो मेटल हमारे लिए सोच सकते हो, मेटल हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है, how important is metal for us. Metal are use in the plenty of thing as you saw out. So finally move on करते हैं नॉन मेटल की ओर कि नॉन मेटल क्या है, वो उसका एप्लीकेशन, उसका मेरिट्स क्या है, नॉन मेटल क्या क्या बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। Okay, so non metal is very very essential, हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कैसे? So let's check it out. So it is essential for our life, हमारे लाइफ के लिए नॉन मेटल बहुत इंपॉर्टेंट है। किस, कैसे, क्या आपको पता था ये? तो which all living beings inhale, जो हम लिविंग बींग्स जिससे सांस लेते हैं, क्या, that is oxygen, O X Y Z N, वो भी एक क्या है, that is also a non metal. वो एक गैस है लेकिन वो एक नॉन मेटल के कैटेगरी में ही आता है, ठीक है। तो वो क्या है, ऑक्सीजन जिसे हम ब्रीथ करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, ये सारे के सारे क्या है, these are non metallic. Carbon dioxide एक नॉन मेटालिक ऑक्साइड है, that is also in the category of non metal. तो बहुत एसेंशियल है नॉन मेटल हमारे लिए, क्योंकि जिससे हम ब्रीथ करते हैं, जो हमारा ऑक्सीजन है, जो इनहेल करते हैं, जो हम सांस लेते हैं, जो प्लांट जिससे सांस लेते हैं, carbon dioxide, that is also non metal. So non metal is very very essential for us. Second comes what, metals. Non metals use in fertilizers to enhance the growth of plants. So first chapter आपको याद होगा हमने क्या देखा था, क्या देखा था हमने देखा था क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट। उसमें हमने क्या पढ़ा था, जो फर्टिलाइजर्स होते हैं क्या होते हैं बेसिकली, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, पोटास या सल्फर वगैरह वगैरह। तो ये सारे क्या है, water nitrogen, water potash, water sulphur, water nitrogen, water potash, सल्फर, ये सारे क्या है, ये they are also non metals. तो सोच सकते हो प्लांट्स के भी non metals. Nitrogen, nitrogen fixation के बारे में हमने पढ़ा था कि कैसे राइजोबियम बैक्टीरिया जो है नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं, तो नाइट्रोजन भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। किसके लिए? प्लांट्स के लिए। तो आप सोच सकते हो जो नॉन मेटल है वो कितना बड़ा सिग्निफिकेंट प्ले करता है जो हमारे बायोस्फीयर पर, हमारे लिविंग वर्ल्ड पे, हमारे इकोसिस्टम पे, क्योंकि प्लांट्स जो है ग्रोथ पूरा पूरी पूरी तरह से किस पे, नाइट्रोजन पे ही डिपेंडेंट होता है। So non metals are very very important for us and for plant, for animals and for so on. So third point देखते हैं। थर्ड पॉइंट में क्या दिया, non metals use in water purification process. पानी को साफ करने के लिए भी नॉन मेटल का यूज़ किया जाता है। किस वे में? मैं आपको बता दूं, जो क्लोरीन होता है उसके टैबलेट्स को हम यूज़ करते हैं किस लिए? For the cleansing of water. पानी को साफ करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं, किसका? क्लोरीन का। Okay, that is use for the purification of water. India में बहुत सारे, वर्ल्ड में या हमारे कंट्री में बहुत सारे ऐसे प्लेसेस है जहाँ आपको साफ पानी there where will not get good water, you will not get clean water. तो वहाँ आप यूज़ करते हो किसका? वहाँ आप यूज़ करते हो क्लोरीन टैबलेट्स का, जहाँ आप वाटर को क्या करते हो, वाटर को आप प्यूरिफाई करते हो। ओके, फोर्थ पॉइंट देखते हैं। Non metal use in the purple coloured solution which is applied on wounds as an antiseptic. तो एक नॉन मेटल जो पर्पल कलर्ड होता है वो क्या होता है, जो बैंगनी रंग का होता है, वो हमारे घावों पर, हमारे जख्मों पर लगाया जाता है, जो कि एक एंटीसेप्टिक, जो क्या होता है, what is that non metal, याद करो आप, ठीक है। वो किस पर यूज होता है? हमारे घावों पर, हमारे जख्मों पर यूज़ किया जाता है। जो स्पीड्स वगैरह जो हम कहते हैं, जो डॉक्टर्स लगाते हैं सुई इनसे इंजेक्शन देने के पहले भी हम उसको लगाते हैं, वो क्या होता है, that is also non metal. Non metals are use in crackers, जो पटाखे होते हैं, जो फायर वर्क्स होते हैं, उसमें भी हम क्या यूज़ करते हैं, हम यूज़ करते हैं इस नॉन मेटल का। क्यों? क्योंकि ये क्या होता है, ये बहुत ज़्यादा रिएक्शन करते हैं, ये बहुत रिएक्टिव होते हैं और मेटल्स का हम यूज़ इसमें नहीं कर सकते, ठीक है। तो you may add some more uses of metals and non metal from your experiences. तो आप अपने आसपास देखो, हम इसके लिए बहुत सारे यूजेस को देख सकते हो, आप इसके लिए बहुत सारे यूजेस को ढूंढ सकते हो। किसके uses? Uses of metals and non metals. तो METALS और NON METALS के हमारे लाइफ में बहुत ज़्यादा यूजेस है। तो क्या आप बता सकते हो कि जो हमारा क्या है, जो हमारा जो क्रैकर्स है उसमें कौन सा नॉन मेटल यूज होता है? What is the non metal that is use in making of the crackers? पटाखों को बनाने के लिए, फायर आर्म्स को, फायर क्रैकर्स को बनाने के लिए कौन सा नॉन मेटल का यूज करते हैं हम? Yes guys, that is what, that is sulphur. ये आपको वन मार्कर में बेसिकली एग्जाम में आ सकता है। तो सल्फर एक ऐसा नॉन मेटल है जिसका हम पटाखे बनाने के लिए, फायरवर्क्स बनाने के लिए यूज़ करते हैं। फिर हमने एक और चीज़ देखा था, हमने क्या देखा, non metal use in the purple colour solution which is applied on the wounds. हमने जख्मों पर, हमारे घावों पर एक एंटीसेप्टिक लगाया जाता है। What is that? That is purple colour solution of what, which non metal, that is iodine. नाम याद रखो, आयोडीन।
जो जिससे स्पिरिट्स वगैरह बनाया जाता है, इसका क्या यूज़ करते हैं कि हमारा जो जो हमारा वुंड है या जो हमारा इंजरी है वहाँ इसको लगाया जाता है कि ज़्यादा इन्फेक्शन ना हो सके, इसीलिए we use iodine, purple coloured iodine solution. Iodine क्या है? बेसिकली नॉन मेटल है। ये क्या होता है? बेसिकली क्रिस्टल्स के फॉर्म में आपको मिलेगा, ठीक है। तो इसका हम सॉल्यूशन तैयार करते हैं, फिर इसका यूज करते हैं हम for the cleansing of the in disinfecting of what, for disinfecting of wounds, जो हमारे शरीर पर जो घाव होते हैं वगैरह उसको हम डिसइंफेक्ट करने के लिए इसको यूज करते हैं। What we use iodine. तो यहाँ पॉइंट्स है बेसिकली, आप याद रखो। हमने यूज़ किया किसका, हमारे सर सांस लेने के लिए यूज ऑक्सीजन, तो ये हुआ पहला नॉन मेटल। प्लांट्स लेते हैं दूसरा CO2, carbon dioxide, ये है दूसरा नॉन मेटल ऑक्साइड। फिर हुआ फर्टिलाइजर्स में यूज किया जाता है व्हाट, नाइट्रोजन। फिर क्या आता है, it is use for water purification process, what, that is chlorine. फिर क्या आता है, it is use purple colour, that is what, that is iodine. फिर क्या है, it is use in crackers, वो क्या है, सल्फर। तो ये सारे नाम्स हुए किसके, ये सारे नाम्स हुए हमारे नॉन METALS के, जिसके लिए हम यूज़ करते हैं। जो हमने बेसिकली क्या समझा, हमने पढ़ा टाइप्स ऑफ जो हमारे यूजेस है, जो मेरिट्स है, जो हमारे एडवांटेजेस है किसके, using of metals and non metals के जितने सारे एडवांटेजेस है उसको हमने देखा। ये METALS को यूज़ करने के क्या बहुत सारे जो एडवांटेजेस है, क्या क्या फ़ायदे हैं जिसको हम METALS यूज़ करने से मिलते हैं। तो आप और भी एग्जाम्पल कंसिडर कर सकते हो, आप अपने आसपास देखो, अपने आपको बहुत टाइप्स ऑफ एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे किसके, uses of metals and uses of non metals. और सारे NON METALS का क्या यूज़ हो सकता है, हम उसको इंसुलेटर के तौर पर यूज़ करते हैं। METALS का क्या यूज़ हो सकता है, हम उसको कंडक्टर्स के तौर पर यूज़ करते हैं, वगैरह वगैरह। तो METALS और NON METALS के बहुत सारे यूजेस होते हैं। तो ये आपका होमवर्क है कि आप कम से कम 10 और यूजेस पता करो मेटल के भी और NON METALS के भी, ठीक है। और आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो यहाँ पहली पूछो देखते हैं क्या बोलते हैं finally. So I hear that magnesium is found in plants, in what form it is found in them. So magnesium जो है वो प्लांट्स में फाउंड किया जाता है, पौधे में इसको पाया जाता है, किस फॉर्म में ये होता है। दूसरा question, the doctor reported iron deficiency in my body. Doctor बोला कि हमारे बॉडी में आयरन की कमी है। आयरन क्या बेसिकली एक मेटल है, तो क्या आयरन हमारे बॉडी में होता है? तो ये दो क्वेश्चंस है, ठीक है। इसके आंसर्स आप अपने कमेंट बॉक्सेस में बताओ। बेसिकली यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट दिया हुआ है येलो शेडेड में, इसको भी हम देख लेते हैं एक बार। Finally we are done with the chapter, so let's check out this one also. हमने चैप्टर फिनिश कर लिया है फाइनली। ओके, सो इसको देखते हैं। तो in class 7 you have learn that the chemical reaction new substances are form. तो हमने क्लास 7 में ऑलरेडी पढ़ लिया है कि कोई भी केमिकल रिएक्शन होता है तो नए सब्सटेंसेस का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। These substances are different from those of the underwent in the reaction. तो जो रिएक्शंस होता है उससे क्या होता है, उसका जो प्रोडक्ट होता है वो डिफरेंस होता है। चलो एग्जाम्पल से इसको समझते हैं, आपको एग्जाम्पल से इसका एकदम चौंका देगा। चलो देखते हैं। हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन, <coughs> सॉरी, इससे क्या होता है, H two O water. Okay, तो हाइड्रोजन का आप याद करो, hydrogen is very very flammable. आपने पढ़ा होगा क्लास सिक्स या सेवन में, इसका कैलोरीफिक वैल्यू डेढ़ लाख होता है, डेढ़ लाख के जी पर जूल। ये बहुत ज़्यादा हीट एनर्जी, बहुत ज़्यादा लाइट एनर्जी प्रोड्यूस करता है। इसीलिए हाइड्रोजन के फ्यूल का एग्जाम हम रॉकेट्स में करते हैं, जेट्स में जो स्पेस में जाते हैं, ठीक है। तो इसको हम घर में इस्तेमाल नहीं करते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा डेंजरस हो सकता है, बहुत ज़्यादा विस्फोटक साबित हो सकता है। तो हाइड्रोजन क्या है, हाइड्रोजन आग खुद जलता है, ठीक है। ऑक्सीजन दैट सपोर्ट्स कंबशन, हमने पढ़ा था ऑक्सीजन जलने में मदद करता है, ओके। ऑक्सीजन क्या करता है, जलने में मदद करता है, इट सपोर्ट्स कंबशन। अगर ऑक्सीजन नहीं हो तो आग नहीं लग सकती है, ऑक्सीजन के कारण ही आग लगती है। तो वो हाइड्रोजन जिससे आग लगता है और वो ऑक्सीजन जो आग लगने में सपोर्ट करता है, उन दोनों से मिलकर एक ऐसी चीज़ बनती है जिसको हम पीते हैं, वाटर। तो इसी से आप पता लगा सकते हो इस एग्जाम्पल से कि जो हमने रिएक्शन देखे, जो रिएक्टेंट हुए, उससे प्रोडक्ट के जो प्रॉपर्टीज है, जो इसकी विशेषता है, इतनी अलग हो सकती है कि जिसको हम जो जलता है खुद और जो जलने में मदद करता है उसको हम अगर कंबाइन करते हैं तो वो हम ड्रिंक करते हैं, वो हमारा वाटर। दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, हमारा है सोडियम। सोडियम क्या है, एक ऐसा मेटल जो खुद आग लगता है, इसलिए हम उसको किरोसिन में स्टोर करके रखते हैं क्योंकि वो वाटर ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है। दूसरा है क्लोरीन। क्लोरीन एक बहुत पॉइजनस गैस होती है, ठीक है। क्लोरीन टैबलेट्स बनाए जाते हैं जिसका इस्तेमाल हम करते हैं वाटर को क्लीन करने के लिए, ठीक है। तो एन ए जो कि खुद जलता है, क्लोरीन जो कि बहुत पॉइजनस गैस है, उसको मिलाकर एक ऐसा एलिमेंट बनता है, एक ऐसा कंपाउंड बनता है एन ए सी एल। ये क्या होता है, हमारा कॉमन सॉल्ट, हमारे घर में आने वाला नमक, इसको हम खाते हैं बेसिकली। ये सोचो सोडियम जो खुद जलता है उससे बना हुआ चीज़ हम खाने में यूज़ करते हैं। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि जो रिएक्टेंट होता है उससे प्रोडक्ट का प्रॉपर्टी बिल्कुल डिफरेंट होता है, ठीक है। तो the reaction, the the properties of the reactant is totally different from that of the product, ये बात आप याद रखोगे। सो आगे बढ़ते हैं। नाउ यहाँ क्या दिया ना, if the substance can not be broken down further by chemical reaction, by cooling, heating और by electrolysis, it is called element. तो एलिमेंट क्या होता है, किसी भी सब्सटेंस का स्मॉलेस्ट एंटिटी, अब उसको और तोड़ा नहीं जा सकता है, क्या ठंडा करके, गर्म करके। इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस क्या होता है, इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस में होता है हम क्या देते हैं, बिजली यानी इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल सल्फर एक एलिमेंट है, आयरन एक एलिमेंट है, कार्बन एक एलिमेंट है, गोल्ड एक एलिमेंट है और सिल्वर एक एलिमेंट है, प्लैटिनम एक एलिमेंट है, कैल्शियम एक एलिमेंट है, एल्यूमिनियम एक एलिमेंट है, कॉपर एक एलिमेंट है, एंड सो ऑन। तो टोटल आज बात करें तो हमारे मॉडर्न वन वन एट एलिमेंट्स हैं।
तो इन सब बारे के बारे में डिटेल में हम बेसिकली क्लास टेंथ में पढ़ेंगे, इसके बारे में अभी हमें शॉर्ट में ही दिया हुआ है। Okay, the smallest unit of an element, किसी भी एलिमेंट का सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट, किसी भी स्मॉलेस्ट एंटिटी, किसी भी एलिमेंट को क्या बोलते हैं हम? एटम। एटम मतलब होता है परमाणु, ठीक है। अणु मतलब क्या होता है? वेरी स्मॉलेस्ट एंटिटी, इतना छोटा कि आप अपने नेकेड आई के से भी नहीं देख सकते हो। सो एटम बेसिकली बहुत छोटा होता है साइज में। Okay, so the smallest unit और the smallest entity of an element is known as atom, ठीक है। A sample of an element contains only one kind of, किसी भी एलिमेंट के सैंपल में एक ही टाइप्स ऑफ एटम होते हैं, ठीक है। तो किसी भी एलिमेंट, आप एग्जांपल ले लो, गोल्ड ले लो, कॉपर ले लो, या कैल्शियम ले लो, आयरन ले लो, सिल्वर ले लो, प्लेटिनम ले लो, वो क्या होगा? एक ही टाइप ऑफ एलिमेंट, एक ही type of type of what atom से मिलकर बने हुए हैं। For example an atom of liquid sulphur क्या होगा? उसमें क्या होगा? खाली लिक्विड सल्फर के ही एटम्स होंगे, उस पर आपको गोल्ड के एटम्स नहीं मिलेंगे। Although we have an infinite variety of substance, हमारे यूनिवर्स में, हमारे वर्ल्ड में बहुत टाइप्स ऑफ सब्सटेंसेस हैं। The number of elements forming this substances is limited, लेकिन जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं वो लिमिटेड है। वो आज हम आगे के क्लासेस में, आगे के जब आप क्लासेस में जाओगे तो इसके बारे में पढ़ोगे। ओके, तो they are no more than 94 naturally occurring element. तो नेचर में कितने एलिमेंट बनते हैं? 94 नेचर में एलिमेंट्स बनते हैं। ओके, और टोटल कितने होते हैं? 118। तो इससे क्या पता चलता है आपको, जो 18 प्लस 6, what is 18 plus 6, जो 24 एलिमेंट्स है उसको आर्टिफिशियली बनाया जाता है। ओके, तो 94 is what? 94 is natural and 24 is artificial element. और टोटल एलिमेंट कितने हुए? टोटल एलिमेंट्स हुए हमारे 118। Okay, so let's move on further. So all important classification of element in the terms of metals and, तो जो क्लासिफिकेशन है जो एलिमेंट्स का, वो या तो मेटल होता है या तो नॉन मेटल। मेटल हो गया जिसमें सारे METALS आ गए। NON METALS में क्या आएंगे? NON METALS में NON METALS भी आएंगे, मेटलॉइड्स भी आएंगे, और हमारे क्या है जो हमारे गैसेस है वो भी NON METALS के अंदर में आते हैं। तो ज़्यादातर एलिमेंट्स क्या होते हैं? ज़्यादातर एलिमेंट्स होते हैं METALS। तो हमारे पीरियोडिक टेबल में मोर देन 90 METALS हैं और बाकी सब कम ही है जो कि NON METALS है। तो the remaining are either non metals और मेटलॉइड्स और दे आर गैसेस। ओके, तो मेटलॉइड क्या होता है? मेटलॉइड ऐसा एलिमेंट होता है जिसमें मेटल और नॉन मेटल के भी इक्वल प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। उसको हम क्या बोलेंगे? वैसे एलिमेंट को बोलेंगे हम मेटलॉइड। तो इसके बारे में हम क्या आगे के क्लासेस में बात करेंगे, इसके बारे में आपकी क्लास 8th में उतना ज़्यादा नहीं पढ़ना है। तो okay, this was all about the lecture. I hope आपको ये लेक्चर समझ में आ गया होगा। यहाँ हमने अपना चैप्टर फिनिश कर लिया है। तो चलिए एक बार फाइनली हम कीवर्ड्स को भी देख लेते हैं। ओके, तो आपको कीवर्ड्स में भी हो सकता है कुछ डाउट हो, एक बार कीवर्ड क्लियर करते हैं। Atom, what is atom? Atom is the smallest entity of an element. किसी भी एलिमेंट का सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होता है उसका atom. Second is conductor. Anything which allows heat and electricity to pass through it, that is known as conductor of heat and electricity. Done.
Then come what? Displacement reaction. What is displacement reaction? The reaction in which the more reactive element, the more reactive element displaces the less reactive element from its compound. यहाँ क्या होता है, जो मोर रिएक्टिव एलिमेंट होता है वो डिस्प्लेस करता है, वो बद-, बदल देता है किसको, जो लेस रिएक्टिव एलिमेंट होता है उसको किससे, उसके कंपाउंड से। तो that is known as what, that is known as displacement reaction. Then come ductility. What is ductility? It is the property of metals which allows them to be drawn into thin wires. तो ये होता है ductility. Then what is element? Element क्या होता है बेसिकली, हमने एलिमेंट्स के बारे में अभी पढ़ा, जैसे गोल्ड हो गया हमारा बेसिकली, जो आयरन हो गया, कॉपर हो गया, वगैरह वगैरह। सो किसी भी अगर मटेरियल को अगर हम तोड़ते जाए, तोड़ते जाए, तोड़ते जाए और एक ऐसा स्टेज पर आ जाए कि ना ही अब कूलिंग, हीटिंग, इलेक्ट्रोलाइसिस किसी भी प्रोसेस से अब उसको ज़्यादा ब्रेक नहीं कर सके, तब उसी पोर्शन को, उसी पार्ट को हम कंसीडर करते हैं एलिमेंट। हार्डनेस क्या होता है, किसी भी एलिमेंट का हार्डनेस क्या, उसको कंप्रेस नहीं कर सकते, that is known as hardness of any element. तो next come malleability. What do you mean by malleability? Malleability क्या है basically, malleability is what, it is the property of any element in which it can be drawn into thin wires. Then comes what, then come metals. Metals are what, metal के दो डेफिनेशन हो सकते हैं, या तो केमिकल और फिजिकल। फिजिकल डेफिनेशन क्या होगा, metals are the chemical where metals are the materials which are shining, they are lustrous, they are hard, they are what, they are malleable, they are ductile, they are sonorous, etc. और केमिकल क्या होगा, metals are the chemical substance और chemical element which lose electrons. Okay, तो इसके बारे में हम आगे क्लास पढ़ेंगे कि लूज इलेक्ट्रॉन और गेन इलेक्ट्रॉन, इसका थियरी क्या है बेसिकली। और फिर क्या आता है मेटलॉइड। तो element the substance which possess the characteristic of both metal and non metal, they are known as what, they are known as metalloid. Then come non metal. Non metal क्या है, जो मेटल ना हो वो नॉन मेटल, यानी जो ना ही लस्ट्रस हो, वो डल होगा, वो सॉफ्ट होगा, और क्या होगा, वो नॉन मलेबल होगा, नॉन डक्टाइल होगा, डक्टाइल होगा, वो ब्रिटल होगा, नॉन सोनरस होगा, दैट इज नॉन मेटल। और क्या है chemical definition, that gains electron while reaction that are non metal. फिर फाइनली लास्ट है हमारा सोनरस। सोनरस क्या होगा, it produces ringing sound. What is sonorous? Sonorous is the property of metals which produces ringing sound or heating. This is known as what? This is known as sonorous. So finally, finally guys, here with the done with the chapter, here we're done with the materials, metal and non-metal, class 8 chapter 4, materials, metals and non-metal. तो अगर आपको इस चैप्टर में कोई भी डाउट हो तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, हम कोशिश करेंगे कि उस पर एक नई वीडियो ला सके। बट आई एम श्योर कि हमने इस चैप्टर को इतनी अच्छी तरह से कवर कर लिया है कि आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। और अगर आपने चारों के चारों lectures अटेंड किया है तो I am confirm, I am sure कि आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। अगर डाउट हो तो फिर भी आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ सकते हैं। और अगर डाउट ज़्यादा हो तो आप एक काम कर सकते हो, आप एक बार और part 1, part 2, part 3, part 4 देख लो, आपका डाउट पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में किसी और टॉपिक के साथ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जाके फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन दबा दीजिए, क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव lectures आपको हमारे चैनल पे मिलते रहेंगे। और अपने दोस्तों को हमारे चैनल के बारे में ज़रूर बताइए।
So okay guys, if you like the lecture, go and hit the like button, subscribe to the channel and press the bell icon to stay notified with the latest update. तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में किसी और एजुकेशन रिलेटेड टॉपिक के साथ। तो till then stay creative, keep learning and most of all have fun. Thank you for watching, see you again, bye bye.